नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। राजस्थान चुनाव में वोटिंग के लिए अब गिनती के दिन बचे हैं। हर पार्टी ने अपने अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतार दिया है और इस बार 18 से 19 साल के 22 लाख इकहत्तर हजार छह सौ सैंतालीस नए मतदाता पहली बार वोट करेंगे। हर पार्टी की नजर युवा वोटर्स पर है। राजस्थान की 200 सीटों में से 130 से ज्यादा सीटें ऐसी हैं जहां युवा वोटर अच्छा खासा प्रभाव डालने की स्थिति पर है। धौलपुर विधानसभा सीट में सबसे ज्यादा युवा मतदाता हैं। धौलपुर में 55 फीसदी से ज्यादा वोटर की उम्र 40 साल से कम है। लेकिन आपको और भी आंकड़े बताएं, लेकिन जरा उम्रवार वोटर का जो आंकड़ा है वो आपको जरा बताते हैं। दरअसल 18 से 19 साल के जो नए वोटर हैं जो पहली बार मतदान करेंगे उसमें यह आंकड़ा आपके सामने है, जिसमें तेरह लाख, आ, ये एक, एक लाख इकतीस हजार, आ, माफ कीजिएगा, एक करोड़ इकतीस लाख सात हजार एक सौ तिरालीस का ये आंकड़ा है। और ये आप देख रहे हैं आंकड़ा, वही नौ लाख सैंतीस तीन हजार सात सौ सैंतीस ये महिलाओं का आंकड़ा है। और जो थर्ड जेंडर है वो इसमें 33 हैं। और इसी के साथ 20 से 29 साल का भी आंकड़ा है जो कि आपके सामने है, 30 से 39, और कुल मिलाकर के जो 18 से 39 साल का आंकड़ा है ये आप देख रहे हैं। दरअसल उम्र और पार्टीवार ये वोटिंग जो आ, की जाएगी उसके हिसाब से ये पूरा आंकड़ा आपके सामने आ, रखा गया है। और इसमें दरअसल खास बात यह है कि जो नए मतदाता हैं उनकी भूमिका इसमें क्या है वो आपके सामने है। तो दरअसल चुनाव में राजस्थान का युवा आखिर किसके साथ है? 18 से 19 साल के जो नए मतदाता हैं उनका इसमें, क्योंकि कई सीटों पर ऐसा है कि बहुत ज्यादा इसमें प्रभाव रहा है। 30 से 39 साल के युवा वोटर्स एक करोड़ अठारह लाख से ज्यादा हैं। वहीं इसी के साथ 2018 में युवाओं ने BJP को Congress से ज्यादा वोट दिया था और 2013 विधानसभा चुनाव में भी BJP को Congress से ज्यादा वोट मिले हैं। और अब आपको जरा तस्वीरें दिखाते हैं। दरअसल 2018 विधानसभा चुनाव के जो आंकड़े हैं वो आपके सामने हैं। अब इसमें 25 साल तक के जो युवा हैं आ, उनका आंकड़ा आप देखिए कि किसने किसको कितना पसंद किया। 26 से 35 साल में 37% लोगों ने Congress पार्टी को पसंद किया। वहीं 36 से 45 साल की उम्र के जो लोग हैं उन्होंने आप किस पार्टी को पसंद किया है वो आपको लगातार दिखा रहे हैं। यानी कि एज ग्रुप के हिसाब से कितना जो मतदाता है वो किस पार्टी की तरफ जा रहा है ये हमने आपको इन आंकड़ों के जरिए दिखाने की कोशिश की है। तो कुल मिलाकर के जो यहां पर प्रतिशत है वो 39.3% Congress पार्टी की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है। और एक बार फिर से आपको जरा ये आंकड़े दिखाते हैं। अब आपको जरा और थोड़ा सा पीछे लिए चलते हैं। 2013 विधानसभा चुनाव के आंकड़े हैं 25 साल तक के जो मतदाता हैं, 30 फीसदी मतदाता Congress पार्टी के साथ हैं। अब 26 से 35 साल के जो मतदाता हैं वो 32 फीसदी Congress पार्टी के साथ है। अब ऐसे ही आप देखिए 36 से 45 साल के जो आ, आ, मतदाता हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, वो भी आपको आंकड़ा दिखाया है। 46 से 55 साल तक की जो एज ग्रुप के मतदाता हैं उसका भी आंकड़ा है। छप्पन साल और उससे ज्यादा का भी आंकड़ा आपके सामने है। तो ये तमाम वो आंकड़े हैं जिसके जरिए आप समझ पाएंगे कि अभी तक कितना प्रतिशत वोटर किस पार्टी की तरफ आता हुआ नजर आ रहा है। और यह भी आपको एक एज ग्रुप के साथ दिखाया जा रहा है कि 20 साल से ऊपर कितने लोगों ने अभी तक किस पार्टी की तरफ वोट किया और उससे ज्यादा आगे उम्र के जो लोग हैं वो किस पार्टी की तरफ जाते हुए नजर आए हैं। और हमारे साथ एक खास मेहमान कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं, हमारे साथ वरिष्ठ सहयोगी नीरज शर्मा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नीरज जी बहुत स्वागत है। लेकिन इन आंकड़ों के जरिए बहुत कुछ साफ होता हुआ नजर आ रहा है, न सिर्फ 2018 बल्कि 2013 के भी आंकड़े हैं। कौन सा मतदाता, किस एज ग्रुप का मतदाता किस पार्टी पर ज्यादा भरोसा कर रहा है, यह अभी तक इन आंकड़ों के जरिए नजर आया है। लेकिन अगर इस 2023 के चुनाव पर नजर डालें, युवा मतदाता, पहली बार वोट करने वाला मतदाता आखिर किधर जाने की स्थिति में नजर आता है?
देखिए, पाँच करोड़ उनतीस लाख से ज़्यादा जो मतदाता हैं वोटर्स, वो राजस्थान के अंदर हैं। और अभी हालिया जनसंख्या जो है, टोटल कैलकुलेशन जो की गई है निर्वाचन विभाग की ओर से, आठ करोड़ से ज़्यादा जनसंख्या राजस्थान की है और वोटर जो है वो आठ करोड़, पाँच करोड़ और उनतीस लाख से ऊपर है। इसमें से अगर युवा मतदाता की बात करें तो एक बड़ा प्रतिशत जो है वो युवा मतदाता का है, दो करोड़ तिहत्तर लाख और नब्बे हज़ार एक सौ सात युवा मतदाता हैं, यानी कि जो 18-19 साल से लेकर के उनतालीस साल तक के जिनको युवा पीढ़ी माना जाता है या जवान पीढ़ी माना जाता है वो वोटर हैं। तो आधी से ज़्यादा आबादी जो है वो युवाओं की है और ये बड़ी आबादी है जो कि सीधे सीधे चुनाव को और मतदान को प्रभावित करती है। और सबसे ज़्यादा वोटर जो वोट कास्ट होता है वो भी युवाओं का होता है, क्योंकि यूथ सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ करके मतदान के अंदर हिस्सा लेता है। अलग अलग जो आंकड़े जो हैं वो हमारे सामने हैं 2018 के और 2013 विधानसभा चुनाव के। इसमें वोटिंग का प्रतिशत अगर हम देखें तो Congress से ज़्यादा BJP को युवा जो वोटर है वो 2013 से चुनाव में वोट डालता आया है। 2013 में जो मोदी लहर चली थी उसके बाद से लेकर के अब तक दोनों बार में ये ट्रेंड रहा कि यूथ ने ज़्यादा जो है Congress पार्टी से BJP को वोट वोट दिया है। जबकि अगर बुजुर्गों की बात करें या 40 साल से ऊपर के व्यक्ति की बात करें तो उसका जो पलड़ा है वो Congress के अंदर भारी नजर आया है। तो सीधे तौर पर जो आंकड़े हैं वो हम देख सकते हैं कि 2013 में किस साल के किस उम्र के जो लोग हैं उन्होंने किसको वोट दिया। छियालीस से पचपन साल के जो हैं वो BJP को छियालीस परसेंट वोट 2013 के अंदर दिया था, यानी वो तो मोदी लहर थी। लेकिन उसके बाद अभी तक का जो ट्रेंड चला आ रहा है उसमें जो बुजुर्ग वोटर माना जाता है वो Congress के साथ माना जाता है। तो ये पूरा एक सियासी एक घटनाक्रम रहा जो कि पिछले दो चुनाव के अंदर हमको देखना पड़ा। अब की बार में क्या ट्रेंड रहने वाला है इसको लेकर के सियासी कवायदें शुरू हो गई है, क्योंकि दोनों राजनीतिक पार्टियां Congress BJP जो बड़ी पार्टियां हैं राजनीतिक, उनके स्टार प्रचारक अब राजस्थान के अंदर चुनाव की आहट देने वाले हैं। अमित शाह का भी दौरा तय हो गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे तय हो गए, बायतू के अंदर प्रधानमंत्री आ रहे हैं, अमित शाह टोंक के अंदर आ रहे हैं, राहुल गांधी भी बायतू के अंदर आने वाले हैं, प्रियंका गांधी चित्तौड़गढ़ के अंदर आ रही हैं।
हाँ।
तो 15 तारीख से जो ये दौरों का सिलसिला है ये लगातार शुरू होने वाला है। cm ashok gehlot भी कल जो है वो दौरे पर जा रहे हैं। तो अलग-अलग क्षेत्र के अंदर अब लगातार जो स्टार प्रचारक हैं वो मैदान में खुल करके सामने आ जाएंगे।
हाँ।
और सचिन पायलट जो कि स्टार प्रचारक भी हैं, युवा भी हैं और युवाओं को अट्रैक्ट करते हैं, उनका दौरा जो है मध्य प्रदेश के अंदर लग गया है। ये भी चौंकाने वाली बात है।
हाँ।
हालांकि वो स्टार प्रचारक है, किसी भी राज्य में उनको इस्तेमाल कर सकती है पार्टी, लेकिन राजस्थान खुद का प्रदेश छोड़ करके मध्य प्रदेश के अंदर उनको भेजा जा रहा है कुछ सीटों पर चुनाव प्रचार के लिए।
हम्म।
ये चौंकाने वाली बात है। पहले होना ये चाहिए था, पहले राजस्थान को पूरा कवर कर लिया जाए, क्योंकि वो खुद राजस्थान में टोंक से चुनाव लड़ रहे हैं, उनके जो समर्थक हैं उनकी भी अब उनको सफाई करनी है।
हाँ।
इसके अलावा जो अन्य जो विधानसभा सीटें हैं, यदि पैचअप हो गया और सारी चीज सही है तो राजस्थान के अंदर उनको ज्यादा से ज्यादा दौरे करवाने चाहिए थे, लेकिन मध्य प्रदेश की सीटों में उनको जो है गुर्जर बाहुल्य क्षेत्र वहां पर उनको भेजा जा रहा है।
बिल्कुल। हम्म।
पार्टी की रणनीति इसके अंदर हो सकती है, लेकिन पहले राजस्थान कवर होना चाहिए था, ऐसा राजस्थान के लोगों का, रणनीतिकारों का मानना है।
ठीक है। हम्म।
cm ashok gehlot लगातार राजस्थान के अंदर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। जैसा कि लंबे समय से हम देख रहे हैं कि BJP के कई नेता जो हैं वो भी केंद्रीय नेता भी चुनाव के अंदर अब आने लगे हैं और अब ये 10 दिन का जो चुनाव है पूरा चुनावी घमासान रहेगा इसके अंदर।
पूरा घमासान रहेगा, सियासी माहौल बदलता हुआ इसमें नजर आएगा, लेकिन फोकस आप युवा वोटर्स पर हर पार्टी का है और युवा वोटर्स पर जब नजर है तो क्या इसमें कोशिश इसमें नहीं होनी चाहिए कि जैसा आप कह रहे हैं कि सचिन पायलट अगर मध्य प्रदेश भेजा जा रहा है तो क्यों नहीं राजस्थान के युवाओं को साधने के लिए, क्योंकि गहलोत की पकड़ पुराने लोगों में ज़्यादा है, तो नए वोटर्स को साधने के लिए सचिन पायलट एक बड़ा हथियार आप Congress पार्टी के लिए आप हो सकते हैं।
जी।
मैं जरा जल्दी से दो खास मेहमान और हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं, जरा जल्दी से तारुफ करा देता हूं। वरिष्ठ पत्रकार रविंद्र सिंह हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। रविंद्र जी बहुत स्वागत है। और राजनीतिक विश्लेषक आलोक कुमार जी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। सर बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। मैं जरा जल्दी से एक रिएक्शन मैं रविंद्र जी आपसे ही लेना चाह रहा हूँ। युवाओं पर सबसे ज्यादा फोकस इस वक्त तमाम राजनीतिक दलों का नजर आता है। पॉलिटिकल पार्टियां ये कोशिश कर रही हैं कि युवाओं को साधा जा सके, लेकिन कैसे, इसको लेकर के बड़ी पशुपेश की स्थिति है। अभी तक का जो आंकड़ा है, हमने कुछ आंकड़े भी दिखाए, उसमें थोड़ा सा एक एज है BJP के पास कि युवाओं को ज़्यादा रिझाने में कामयाब रही है BJP. तो ये ट्रेंड अगर आगे भी बरकरार रहता है तो इसमें क्या बड़ा फैक्टर इसमें नजर आता है? BJP के तरफ ज्यादा झुकाव क्यों?
जी बिल्कुल, शुभेंदु जी नमस्कार। और नीरज जी ने बड़े साफ, बहुत ही खूबसूरती से इस पूरे आकलन को हमारे सामने रखा है और युवा वोटर्स की अलग-अलग जो प्रतिशत है, कौन सा मत प्रतिशत कहाँ जा रहा है, इन्होंने सही बात बताई है कि 2014 से लगातार BJP पहली पसंद रहा है लोकसभा चुनाव में युवा मतदाताओं का।
हम्म।
आ, मुझे अच्छे से याद है जब 2014 का चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जीता था और अभी प्रधानमंत्री पद की शपथ नहीं ली थी, तब उन्होंने ये बात कही थी अहमदाबाद के अपने जीत की रैली में, जिस दिन नतीजे आए थे पच्चीस, उन्होंने कहा था कि हमारी नजर उन युवा मतदाताओं पर है जो जो फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं, यानी कि जो आठ साल का बच्चा उस वक्त था उस पर हमारी नजर है, जो कि आने वाले वक्त में हमारा मतदाता बनेगा, हमको उसको ध्यान में रखकर अपनी नीतियां बनानी है।
हम्म।
आज वो आठ और सात बरस का मतदाता जो है वो दस साल के बाद मत बच्चा जो था वो मतदाता बन चुका है।
हम्म।
तो वो प्रधानमंत्री क्योंकि पहले से ही उन एडोलेसेंट्स पे फोकस कर रहे थे, आज वो उनका मतदाता बन गया है और उनकी नीतियां लगातार उन युवाओं, उन बच्चों के साथ उनको ध्यान में रखकर केंद्रित करके बनाई गई हैं, उनको किस तरीके से अपने साथ जोड़ा जाए और उसका लाभ जो है BJP को लगातार मिलता जा रहा है। दूसरी बात यह कि चुनाव आयोग ने यह भी सुनिश्चित किया है शुभेंदु जी इस बार कि जो पहले में आ, साल में एक बार वोट बनते थे और उसमें एक जनवरी जो है हर बरस की वो एक कट ऑफ डेट मानी जाती थी नए नया मतदाता बनाने के लिए। इस बार उन मतदाता उन डेट्स को चार कर दिया है, यानी कि हर तीसरे महीने एक जनवरी और उसके बाद एक अप्रैल, इस तरीके से चार बार जो है वो चुनाव आयोग कट ऑफ डेट देता है कि जो इन एक जनवरी के बाद अप्रैल के बीच में जो मतदाता अठारह बरस का हो रहा है उसका भी वोट बने। तो ये भी एक बड़ा कारण है कि जो एक साल इंतजार हमको करना पड़ता था अपना मत बनाने के लिए, खासतौर पर उन बच्चों को जो युवा अठारह साल के हो रहे हैं,
हम्म।
उनका अब समय सीमा थोड़ी सी कम कर दी गई है और एक साल में चार बार वो अपना मत बना सकते हैं। तो जाहिर है कि जो एक्साइटमेंट बच्चों की होती है, एक्साइटमेंट होती है कि मैं जिस दिन मेरा जन्मदिन आएगा उसी बार मैं अठारह साल का होते ही तुरंत अपना वोट बनाऊं, उसका भी उसको भी चुनाव आयोग ने और BJP सरकार ने खासतौर पर उसको ध्यान में रखा है और उसके तहत ही अमेंडमेंट वो लोग लेकर आए हैं।
ठीक है। हाँ। हम्म।
तो जाहिर और युवा केंद्रित इनके जो नियम,
नहीं, तो इसमें इसमें ऐसा भी नजर आता है कि BJP इस खेल में थोड़ा सा आगे निकल गई, लेकिन Congress क्या अपने पुराना जो कैडर के लोग हैं या पुराने जो लोग हैं या उम्रदराज जो लोग हैं, क्या उन्हीं को अपना वोट बैंक मान करके चल रही है? क्योंकि यूथ पर सभी का फोकस है। आलोक कुमार जी, इसके लिए स्ट्रैटेजी बदलने की भी जरूरत है, जो जिस तरफ Congress नजर भी आ रही है, लेकिन उसमें कुछ थोड़ा सा पीछे है BJP से।
नहीं, Congress ने अपने यूथ को जब वो टॉप में थी तो उनको बनाया, तो वही यूथ तो आज बूढ़े हुए, बुजुर्ग मैच्योर हुए।
हाँ।
तो Congress जब अपने पीक पे थी, वो इंदिरा गांधी का जमाना, राजीव गांधी का जमाना याद कीजिए, तो राजीव गांधी यंग थे, आपकी यंग जनरेशन या राजीव गांधी के लिए पागल थी।
हम्म।
लेकिन राहुल गांधी के मामले में हम ये नहीं कह सकते, ये Congress के केंद्रीय नेतृत्व की फेलियर है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो केंद्रीय नेतृत्व है, यदि नरेंद्र मोदी यंग नहीं है, यंग तो उनकी तुलना में तो राहुल गांधी है, लेकिन राहुल गांधी से यूथ उतना अट्रैक्ट नहीं है, कनेक्ट फील नहीं करता जितना नरेंद्र मोदी से, जो कि साठ पैंसठ सत्तर साल के है, सेवेंटी के आसपास है।
हम्म। हाँ।
तो इसका मतलब यही है कि Congress की जो स्ट्रेटजी है उसमें लैकुना है, उसमें कोई कमी है।
हाँ।
लेकिन जब भी कोई केंद्रीय दल सत्ता में होता है, वो वैसे भी लोगों को ज्यादा अपने पास आकर्षित कर सकता है। केंद्र सरकार के पास ज्यादा शक्तियां और ज्यादा वेपन्स होते हैं। Congress से गलती क्या हुई कि जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे उस समय उनको जो स्ट्रेटजी बनानी चाहिए वो स्ट्रेटजी फेल हो गई और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी जब सत्ता में आई उसने वो गलती नहीं की और सोशल मीडिया के माध्यम से कनेक्ट रहने के माध्यम से हर चीजों से उन्होंने Congress का मतदाता बने कोई इसके पहले, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि कोई व्यक्ति करेक्ट हो जाए ब्रेन से, यानी दूसरी मैं भारतीय जनता पार्टी के नजरिए से बताऊं कि दूसरे वाला विचारधारा की तरफ चला जाए फिर हमारे पास आए तो उसको स्थिर नहीं किया जा सकता।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन जो बिल्कुल बिल्कुल न्यू ब्रेन है अगर उसको अपने साथ जोड़ लिया जाए तो उसको फिर दोनों और वोटर में कन्वर्ट हो जाता है।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो भारतीय जनता पार्टी कोशिश यह कर रही है कि जो नई जनरेशन है उसको तो छूटने ही ना दिया जाए, जिससे कि भारतीय जनता पार्टी का वो कोर वोटर बने और लॉन्ग टर्म तक वोट दे।
ठीक है।
जैसे Congress को अभी 50 साल या 60 साल प्लस वालों वाले लोग हैं वो ज्यादा बड़ी मात्रा में देते हैं, क्योंकि वो राजीव गांधी के समय में वो यंग लोग थे और वो कोर वोटर थे Congress के।
हम्म।
इस तरह से दोनों करके प्रयास कर रहे थे।
ठीक है, मैं इसमें
इस समय Congress उस मामले में फेल है और जो सचिन पायलट का उपयोग करना चाहिए, मुझे लगता है गहलोत जब तक Congress के राजस्थान में प्रमुख नेता है, सचिन पायलट को तो बेचारों को ढंग से प्रचार की भी शायद अनुमति ना मिले।
हाँ। हम्म। हम्म। ठीक है, एक छोटे से ब्रेक के लिए हमें रुकना होगा, लेकिन ब्रेक के उस पार जरा ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि 2000 आंकड़ा का, 2018 का जो आंकड़ा है वो बहुत कुछ कहता है। वो ये कहता है कि 36 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों ने Congress पार्टी की तरफ एक झुकाव दिखाया और उससे कम उम्र के जो लोग हैं उन्होंने BJP की तरफ अपना रुझान दिखाया है। इसका मतलब क्या है, इसका मकसद क्या था और ये संकेत क्या देता है 2023 के चुनाव को लेकर के? सभी खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और हम चर्चा कर रहे हैं कि युवाओं का महत्व कितना ज्यादा है। पॉलिटिकल पार्टियों ने इसको समझ लिया है और इसीलिए तमाम जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, वोटर्स जो हैं, जो युवा वोटर्स हैं, जो नए मतदाता हैं, उन पर वो नजर बना करके रखी हुई हैं और इसलिए अपनी स्ट्रैटेजी भी बदलती हुई नजर आ रही हैं। नीरज शर्मा जी और तमाम हमारे दोनों खास मेहमान लगातार बने हुए हैं। नीरज जी, मैं जरा जल्दी से इस पर एक रिएक्शन आपसे लेना चाह रहा हूं। ये चीज बताइए सर कि आप जो हर किसी पार्टी का एजेंडा है जिसमें कहा जा रहा है कि BJP और खास करके प्रधानमंत्री उम्र दराज होने के बावजूद युवाओं से कनेक्ट बेहतर कर पाते हैं, बशर्ते कि राहुल गांधी की उम्र भी थोड़ी सी कम है, कम से कम प्रधानमंत्री से तो कम है ही, तो वो फिर भी कनेक्ट नहीं कर पाते हैं।
जी।
और जब हर किसी पार्टी के एजेंडे में नए मतदाताओं को जोड़ना है तो उसके लिए Congress पीछे कैसे और इसमें क्या करने की जरूरत, आपको क्या नजर आता है?
देखिए, पहले से BJP इस चीज़ को लेकर के चली है कि नव मतदाता जो है, यानी कि जो यूथ वोटर है, जो पहली बार वोट करने के लिए सामने आ रहा है, 18-19 साल का जो यूथ यूथ वोटर है, उसको पार्टी के साथ जोड़ा जाए। इसके लिए कई कार्यक्रम भी किया और राष्ट्रभक्ति का जो अभियान है वो भी चलाया गया।
हाँ।
युवा जो है उसको साथ में जोड़ने के लिए अग्निवीर जैसी योजनाएं भी साथ में लेकर के आए और बेरोजगारी का मुद्दा जो है राजस्थान के अंदर, इसको BJP ने तेजी से आगे उठाया और देश भर के अंदर पीएम नरेंद्र मोदी जो है उनकी फैन फॉलोइंग युवाओं के अंदर, यूथ के अंदर ज़्यादा है। उसका एक बड़ा कारण ये है सोशल मीडिया।
सोशल मीडिया को शुरू से BJP ने माध्यम बनाया और BJP 2013-14 के जो चुनाव हुए थे तभी से विधानसभा और लोकसभा चुनाव, तभी से BJP लगातार इसका उपयोग कर रही थी। और जब लोकसभा का चुनाव आया, पूरी आंधी चली, उसमें सोशल मीडिया की एक बहुत बड़ी बयार थी।
हम्म।
अब कुल मिलाकर की स्थिति ये, Congress उस टाइम समझ नहीं पाई कि सोशल मीडिया इतनी ज़्यादा क्रांतिकारी रहेगी और उसका हश्र ये हुआ कि Congress जो है वो राजस्थान के अंदर 25 के 25 लोकसभा सीट खो बैठी थी। और दूसरी बार फिर ऐसा दोहराव जो है 2019 को देखने को मिला, जब फिर से Congress पार्टी से ये 25 के 25 लोकसभा की सीटें राजस्थान के अंदर चली गई।
अच्छा नीरज जी, एक चीज और मैं इसमें जोड़ना चाह रहा हूं। 2018 का आंकड़ा भी हम अपने सभी दर्शकों को दिखा रहे हैं कि जो 36 साल तक की एज ग्रुप के जो युवा हैं या जो मतदाता हैं वो BJP की तरफ जाते हैं, लेकिन उससे ज्यादा उम्र के जो लोग हैं वो Congress की तरफ बदल जाते हैं।
जी। जी।
2013 का अगर आंकड़े पर वापस जाएं तो उसमें ये जो 36 साल से ऊपर के लोग भी हैं ये भी BJP को पसंद कर रहे थे, लेकिन 2018 आते आते ये बदल जाता है। तो इस बार 23 में आकर के कुछ बड़ा बदलाव आपको दिखाई देता है?
देखिए, कुल मिलाकर के 25 साल तक के जो मतदाता थे 2013 के अंदर, उसमें कुल जो ट्रेंड रहा Congress के पक्ष में 33.7 फीसदी जो वोट गया था, BJP के पक्ष में 45.17 फीसदी वोट गया था।
हम्म। हम्म।
और इसी तरीके से हम 2018 की बात करें तो Congress के पक्ष में उनतालीस पॉइंट तीस परसेंट और BJP के पक्ष में अड़तीस पॉइंट सतहत्तर परसेंट वोट रहा था। और अगर यूथ की बात करें 25 साल तक के, तो 36 परसेंट Congress के पक्ष में, BJP के पक्ष में 43 परसेंट ये रहा था 2018 के अंदर। और 2013 में 25 साल तक के जो यूथ थे उसने 30 परसेंट Congress को और 46 परसेंट BJP को दिया था।
हाँ।
अब आप अंतर देख लीजिए कि दोनों में जो यूथ 25 साल तक का है, एक में 43 परसेंट, एक में 46 परसेंट, ये वोट BJP के पक्ष में गया, जबकि Congress के पक्ष में 36 और 30 परसेंट गया।
हम्म। हम्म। नहीं, अब इस इसका कारण क्या है? मैं इस, इस पर जरा असेसमेंट करने की भी जरूरत है।
देखिए, सोशल मीडिया जो है वो एक बड़ा हथियार है जो कि युवा पीढ़ी के हाथ में है।
हाँ। हाँ।
सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल युवा पीढ़ी करती है और BJP ने उस चीज को समझा, इस हथियार को समझा और ये मोबाइल जो लोगों के हाथ में, हर व्यक्ति के हाथ में, इसके अंदर इन्होंने एक एग्रेसिव मार्केटिंग अपनी करनी चालू की गई।
हम्म। ठीक है। हाँ।
ऐसी एजेंसीज को हायर किया गया जिन्होंने एक बड़े स्तर पर अभियान चलाया। दूसरा, राष्ट्रभक्ति की विचारधारा ऐसी थी जो अब तक कई चीजें जो थी वो दबी हुई थी, उसको राष्ट्रभक्ति की भावना को, विचारों को इन्होंने सामने लाने का काम किया और युवाओं को उससे एग्रेसिवली जोड़ने का काम किया। मिस कॉल के जरिए अभियान चलाया, मिस कॉल के जरिए आप सदस्य बने, एक परिवार होने का एहसास जो है वो युवा पीढ़ी को दिला दिया।
ठीक है। हाँ।
दूसरी ओर भारत का ही नहीं, विश्व के नेता के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रोजेक्ट करके बताया कि देश की सुरक्षा और रक्षा करने के अंदर मोदी जो है पूरी तरीके से सक्षम है।
ठीक है।
भारत ही नहीं, विदेशों में भी आज जब प्रधानमंत्री जाते हैं अमेरिका के अंदर या अन्य कंट्रीज के अंदर, तो वहां जिस तरीके से उनको आ, सम्मान मिलता है, मान प्रतिष्ठा मिलती है, उसको देश की जनता के अंदर जिस रूप में प्रेजेंट किया जाता है।
हम्म। हम्म। ये परसेप्शन चेंज करता है युवाओं के मन में।
एक नैरेटिव ऐसा सेट किया गया, एक परसेप्शन ऐसा बनाया गया और वाकई में इस तरह के कुछ काम भी हुए हैं जिसको लेकर के जनता जो है वो युवा पीढ़ी खासतौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, क्योंकि स्किल इंडिया उन्होंने अभियान चलाया, बहुत सारे ऐसे रोजगार के अभियान चलाए, तो उसको लेकर के युवाओं के अंदर एक उम्मीद है कि प्रधानमंत्री कुछ उनके लिए अच्छा जरूर करेंगे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म ठीक है। हाँ। एक बड़ा हाँ। ठीक है, अब इसमें मैं जरा जल्दी से रविंद्र जी एक एक रिएक्शन इस पर मैं लेना चाह रहा हूँ, क्योंकि एक नए वर्ग का जन्म हुआ जो लाभार्थी वर्ग जिसको कहा जाता है, तो हम ये मान करके चलते हैं कि लाभार्थी वर्ग जो है वो किसी भी पार्टी के साथ इंटैक्ट होकर के चलता है या किसी सरकार के साथ, लेकिन युवाओं को तो उतना ज़्यादा किसी पॉलिटिकल पार्टी से उतना ज़्यादा लाभ नहीं है, फिर भी BJP के साथ जुड़ा हुआ है। आप देखिए तेरह से लेकर के अट्ठारह तक वही आंकड़ा बताता है।
बिल्कुल, देखिए जो आ, मसले और जो झुकाव का कारण नीरज जी ने बताया, उससे इतर मैं एक और बात आपसे शेयर करना चाहता हूं कि मुझे याद है कि 2017 में BJP संसदीय दल की एक बैठक संसद में हुई थी। उसके बाद अनंत कुमार जो उस वक्त संसदीय कार्य मंत्री थे, उन्होंने सत्रह, 2017 में कहा कि 2018 में जो मतदाता बनेंगे वो होंगे मिलेनियम मतदाता, यानी कि 2000 के बाद नई शताब्दी में उनका जन्म हुआ होगा और हम उनको सेलिब्रेट करेंगे।
हम्म।
यानी कि ये एक मुहिम चलाई गई जिससे कि 2000 के बाद जो बच्चे पैदा हुए थे वो जब मतदाता बने उनको सेलिब्रेट किया गया BJP की तरफ से, और 2019 में उसका बड़ा भारी भारी फायदा BJP को मिला। तो BJP लगातार ये कोशिश करती रहती है कि किसी तरीके से युवा मतदाता है और उसको अभी किसी राजनीतिक विचारधारा ने उतना अपनी तरफ खींचा नहीं है, उसका अपना कोई राजनीतिक मत नहीं है, उसको अगर हम लोग अपनी बात समझा पाएंगे सोशल मीडिया के माध्यम से तो उसका सीधा सीधा लाभ होगा।
हाँ। ठीक है। हाँ।
और साथ ही साथ अगर आप BJP के मैनिफेस्टोज को भी देखेंगे शुभेंदु जी, तो उसमें युवाओं पर खास तौर पर जो है वो फोकस किया जाता है कि उनकी पढ़ाई हो या रोजगार हो, उन मुद्दों को बहुत ध्यान से देखा जाता है। और खास और दूसरी जो सेंसिटिव इश्यूज हैं, चाहे वो 370 का रहा हो या राम मंदिर का रहा हो, जिनमें युवाओं की काफी ज्यादा समझ है या ज्यादा उनका झुकाव रहता है, उन मुद्दों को भी बहुत गंभीरता के साथ BJP उठाती है और सोशल मीडिया या दूसरे मीडिया के माध्यम है उन तक पहुंचाने की कोशिश करती है। और साथ ही साथ देश की रक्षा का जो नीरज जी ने बोला है वो एक बड़ा महत्व मुद्दा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसके एक आइकन बन करके उभरे हैं और इसी वजह से वो जो युवा लोग हैं, और खासतौर पर देखिए प्रधानमंत्री जब सैनिकों के साथ दिवाली सेलिब्रेट करते हैं तो सबसे ज्यादा उत्साहित कौन होता है?
ठीक है। हम्म।
वही युवा वर्ग होता है जो देखता है कि हमारा।
बिल्कुल, और एक मैसेज जाता है पूरे देश भर के अंदर, किसी स्टेट के अंदर नहीं, पूरे देश भर के अंदर। खैर मैं जरा जल्दी से एक रिएक्शन मैं आलोक जी आपसे ले लेता हूं। आलोक जी ये बताइए कि इसमें Congress क्यों पीछे रह रही है, उसमें थोड़ा सा सुधार करने की क्या जरूरत है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट की भी अगर स्कीम हो और, और युवाओं की सेंटर्ड अगर स्कीम हो तो क्यों नहीं हम टारगेट कर पाएंगे? अनम्यूट कर लीजिए सर, आलोक जी अनम्यूट कर लीजिए एक बारी। आलोक जी अनम्यूट कर लीजिए एक बारी अपने आप को।
मैं कह रहा हूं कि एक बेहतर कनेक्ट की कमी है Congress पार्टी, भारतीय जनता पार्टी केवल नरेंद्र मोदी लेवल पे नहीं, मैं बिल्कुल नीचे के लेवल पे बात करता हूं।
हाँ। हम्म।
अगर कोई दस बारह पंद्रह साल का बच्चा है, और मैं अपने आंखों की बात बता रहा हूँ, कानपुर की बात है, उसमें आरएसएस के एक मैं लीडर के पास था स्टेट लेवल पे, और वो बच्चा आया और जैसे उसने इंटरेस्ट दिखाया कि मुझे शाखा में जाना है, आप बिलीव करिए उन्होंने दस कॉल किए अलग अलग लेवल पे, और उसी समय उसकी व्यवस्था कर दी, कल सुबह पांच बजे शाखा में होगा, तक मेरे सामने किए उन्होंने।
हम्म। हम्म।
तो न केवल भारतीय जनता पार्टी, बाकी भारतीय जनता पार्टी के जितने भी दूसरे हाथ हैं, अन्य हाथ हैं, वो भी एक भी यूथ अगर उनके कनेक्ट में आ जाता है तो वो उसकी बहुत एसेट मानते हैं। ये केवल ये नहीं कि वो सोशल मीडिया में गए और उन्होंने बात कर ली, ये तो उन्हें बाहर से दिखाई देता है।
हम्म।
उनके भी हर बच्चा, छोटे से छोटा बंदा जो दस साल का है, उसके भी।
ठीक है, ठीक है, यानी कि यानी कि युवा जो मतदाता है ये बहुत हद तक तय करेगा कि आगे पार्टियों का भविष्य क्या होने वाला है। खैर, बहुत शुक्रिया, समय थोड़ा सा कम है, बहुत शुक्रिया सभी खास मेहमानों का कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए।